नमस्कार मित्रांनो, कसे आहात? आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है the investment guruji. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं यस बैंक से रिलेटेड तीन बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दों पे। फर्स्ट हमारा मुद्दा रहेगा यहाँ पे कि लेटेस्ट जो रेटिंग इनकी इंप्रूव की है उसका कैसा कितना परिणाम हो सकता है इस पर्टिकुलर बैंक पे। सेकंड हम लोग बात करेंगे जो इसके करंट सीईओ है प्रशांत कुमार, तो वो बहुत ही ज़्यादा एक्शन ले रहे हैं एनपीए से रिलेटेड जो है बहुत सारी जो इश्यूज चल रहे थे उसके ऊपर ये रिकवरी करने के लिए एक्शन ले रहे थे, तो उसके ऊपर हम लोग बात करेंगे। और थर्ड हमारा मुद्दा रहेगा कि क्या न्यू लेवल्स और टारगेट यहाँ से निकल के आते हैं। तो दोस्तों वीडियो के अंत तक जरूर बने रहे। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों अगर आपने the investment guruji channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको मिलते हैं लेटेस्ट स्टॉक न्यूज़, कौन सी स्टॉक में रहना है, कौन से स्टॉक से निकल जाना है, सारी फाइनेंशियल अपडेट्स। तो डेफिनेटली यहाँ पे जो है आप सब्सक्राइब कीजिए, एज वेल एज जो है बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें, ताकि आपको हमेशा हमारे लेटेस्ट इन्वेस्टमेंट वीडियो मिलते रहेंगे। अगर हम लोग यहाँ पे पहली इंपॉर्टेंट न्यूज़ देखें तो मूडीज जो रेटिंग एजेंसी है उन्होंने जो है यस बैंक की रेटिंग अभी जो है अपग्रेड किया है। तो पहले की रेटिंग की बात करें तो पहले की रेटिंग थी बी थ्री और अभी की रेटिंग हो चुकी है इनकी सी ए ए वन। अगर हम लोग स्पेसिफिकली यहाँ पे देखें तो यस बैंक की ये जो रेटिंग बढ़ाई उसके पीछे का कारण समझे तो Yes Bank successful equity capital raise of 15,000 crore has bolstered its solvency and is the main driver of the rating upgrade. तो जैसे कि मूडीज ने कहा है, इन्होंने जो 15,000 करोड़ का जो अभी जो है एफपीओ लाया था तो उससे जो है बहुत ही सक्सेसफुल इन्होंने कैपिटल रेज किया, जिसका मतलब है दोस्तों कि बहुत सारे इन्वेस्टर अभी भी जो है यस बैंक में इंटरेस्ट है, है इन्वेस्टमेंट करने में, तो इसके वजह से जो है इनकी रेटिंग एजेंसी ने जो है रेटिंग बढ़ाई है। That's the first important thing. As well as अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो करंटली जो है RBI as well as SBI की जो मोन, अ, टीम फॉर्म हुई है, कंसोर्टियम फॉर्म हुआ है, तो वो दोनों मिलके जो है यस बैंक को ऊपर खींचने की कोशिश कर रहे हैं, डूबने से बचाने की कोशिश कर रहे हैं। अगर हम लोग कुछ डेटा पे बात करें तो Yes Bank continues to benefit from liquidity support of around 25,000 crore from the Reserve Bank of India as of 28 July 2020. In March 2020, the bank has received a total 50,000 crore liquidity support from the RBI. तो जैसा कि हम लोग देख सकते हैं RBI as well as जो एसबीआई के कंसोर्टियम हुए उसके अंदर एसबीआई के साथ बहुत सारे बैंक जो मिले हैं, वो सारे बैंक जो है यस बैंक की जो इशू चल रहे हैं उसको ऊपर खींचने की कोशिश कर रहे हैं, जो यस बैंक डूब रहा है उसको ये पैसा देके बचाने की कोशिश कर रहे हैं। अगर हम लोग यहाँ पे सेकंड इंपॉर्टेंट बात देखें तो करंटली जो यस बैंक के सीईओ है प्रशांत कुमार, तो वो बहुत ही स्ट्रिक्ट एक्शन ले रहे हैं एनपीए से रिलेटेड। जो भी नॉन परफॉर्मिंग एसेट है वहाँ पे बहुत ही स्ट्रिक्ट एक्शन लिए जा रहे हैं। अगर हम लोग इनकी बात करें प्रशांत कुमार की तो वो एसबीआई के जो है सीएफओ रह चुके हैं। अगर हम लोग स्पेसिफिकली यहाँ पे देखें तो रिसेंटली जो है अनिल अंबानी पे जो उनकी कंपनी पे जो बहुत बड़ा कर्जा था तो वो रिकवर करने के लिए इन्होंने जो है पोजीशन लिया है। अनिल अंबानी का जो हेडक्वार्टर है सांता क्रूज में, तो वहाँ का एज वेल एज दो जो फ्लैट है वहाँ के, तो उसका भी यहाँ पे जो है पोजीशन लिया गया है। तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही स्ट्रिक्ट एक्शन जो है प्रशांत कुमार के साइड से लिए जा रहे हैं इसको एनपीए से रिलेटेड। तो डेफिनेटली आने वाले दिनों में हम लोग जो देख सकते हैं इनका बैलेंस शीट और क्लियर होगा, एनपीए का बोझ इन पे जो है और कम हो सकता है। अगर हम लोग यहाँ पे सेकंड इंपॉर्टेंट मुद्दे पे बात करें एनपीए से रिलेटेड, तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं Yes Bank puts AMC arm on the block. तो इसका अगर हम लोग डिकोड करके देखें, मीनिंग करके देखें, तो एसबीआई यस बैंक की जो एएमसी है तो वो जो है वो अभी बेचने का यहाँ पे प्लान चल रहा है। अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो Yes Bank has decided to sell its mutual fund business, जो कि हम लोग एएमसी भी कहते हैं, टू प्राइवेट लेंडर्स। तो इसके जो जरिए है वो डेफिनेटली और पैसे जुटाएंगे। अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो इसमें जो है ऑलरेडी सिक्स एंटिटी जो है एक्सप्रेस दिखा चुकी है इंटरेस्ट में इनका जो है ये बिजनेस एएमसी का खरीदने में। तो यहाँ से जो है दो जो स्पेसिफिक जो है यहाँ पे डील है वो फाइनलाइज हो चुके हैं और दो जो डील है उनका प्रपोजल ऑलरेडी जो है सेबी के पास जो है भेज चुका है। तो बहुत जल्दी जो है इस पे हमें डिसीजन होते हुए आते हुए कुछ नई इन्फॉर्मेशन आते हुए दिखेगी। अगर हम लोग स्पेसिफिकली बात करें तो ये क्यों ये लोग बेच रहे हैं, तो यहाँ पे जो है ऑलरेडी हमें पता है कि यस बैंक के एनपीए चल रहे हैं, इंटरनल इशू चल रहे हैं। और अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो वो जो यस बैंक है करंटली वो अपने कोर बिजनेस पे जो है फोकस करना चाहता है। Yes Bank is plans to focus on its core business as well as यहाँ पे दूसरा इंपॉर्टेंट रीजन हम लोग देखें तो asset management business is hard to build, it is requires a lot of capital as well as effort and unless you manage to scale up the business the profitability isn't. तो यहाँ पे प्रॉब्लम ये हो रही है कि यस बैंक के इंटरनल इशू चल रहे हैं, एनपीए से रिलेटेड इशू चल रहे हैं, बैंक ऑलरेडी जो घाटे में है तो उसको जो है घाटे से जो प्रॉफिट निकालने के लिए डेफिनेटली इनके ऊपर जो दूसरे कर्जे है जो, जो एएमसी जो है वो ऑलरेडी जो है यहाँ पे हम लोग लॉसेस में देख सकते हैं। एएमसी बिजनेस जो है यस बैंक का ऑलरेडी लॉस में चल रहा है, तो वो डेफिनेटली इंप्रूव करने के लिए ये जो है डिसीजन आते हुए हमें दिख रहा है। तो ये भी एक बहुत ही जो है स्ट्रॉन्ग डिसीजन है वो इनकी जो है एसबीआई के करंट सीईओ प्रशांत कुमार इनके तरफ से आते हुए हमें देख रहा है। तो डेफिनेटली ये जो इस प्रकार की डिसीजन है, अगर वो आने वाले दिनों में इनकी जो प्लानिंग है पूरी मैनेजमेंट की जो पर्टिकुलर डिसीजन ले रहे हैं वो अगर सक्सेसफुल होते हैं तो आने वाले दिनों में डेफिनेटली हमें जो है यस बैंक में एक अच्छा खासा जो है यस बैंक का फ्यूचर दिख सकता है इस लेवल से। चलिए करते हैं स्टॉक का चार्ट एनालिसिस। अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो मार्च तीन मार्च को जो है इस स्टॉक ने पाँच रुपए का लो लगाया था, उसके बाद स्टॉक अच्छा खासा रैली किया, चार पांच सेशन में जो है इसने 87 को जो है क्रॉस कर दिया। इसका मेन रीजन था बहुत सारे इन्वेस्टर आगे आए, जैसे कि एसबीआई कंसोर्टियम में जो है Axis bank, ICICI bank, Kotak bank as well as जो इंडिविजुअल ओनर है जैसे कि राधाकिशन दमानी, राकेश झुनझुनवाला, तो उन्होंने यहाँ पे पैसे लगाए नीचे के लेवल पे स्पेसिफिकली।
और उसके बाद स्टॉक ने अच्छी खासी रैली दिखाई और यहाँ पे जो हम लोग देख सकते हैं बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर इस लेवल पे यहाँ पे स्टॉक में अटके। उसके बाद बहुत ही शार्प फॉल आया, ये प्रॉपरली यहाँ पे जो है ऑपरेटर गेम हम लोग देख सकते हैं। उसके बाद स्टॉक जो है कंसोलिडेशन जोन में चला, उसके बाद फिर से यहाँ पे जो है इसके जो है पच्चीस रुपए के लेवल से यहाँ पे गिरावट देखी गई और अभी स्टॉक जो है बारह रुपये पच्चीस पैसे पे चल रहा है। तो अगर हम लोग इसका जो है आरएसआई की बात करें तो आरएसआई ऑलरेडी जो है ओवरसोल्ड जोन में चल रहा है, सोलह पॉइंट फोर्टी सिक्स पे जो है इसका जो है आरएसआई अभी चल रहा है। अगर हम लोग यहाँ पे एमएससीडी की बात करें तो एमएससीडी की दोनों लाइन जो है अभी निगेटिव डायरेक्शन में है। अगर हम लोग यहाँ पे जो क्लोज आते हुए देख रहे हैं तो स्पेसिफिकली अगर आने वाले जो आठ दस ट्रेडिंग सेशन है वहाँ से ये स्टॉक करंट लेवल से टूटता नहीं है तो डेफिनेटली हम लोग जो है यहाँ पे पॉजिटिव मूव आ सकता है। लेकिन ये मूव मे भी फॉल्स भी हो सकता है, क्योंकि जैसे हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे कंसोलिडेशन हुआ, कंसोलिडेशन चल रहा था लेकिन फिर भी लाइंस ऊपर जा रही थी और उसके बाद यहाँ पे शॉर्ट थोड़ा फॉल आया, लेकिन उसके बाद जो है यहाँ पे निगेटिव डायरेक्शन हो गया। तो ये जो है यहाँ पे शॉर्ट टर्म में हम लोग इस पे जो है एमएससीडी लाइन पे जो है पर्टिकुलरली स्पेसिफिकली एमएससीडी लाइन देख के डिसीजन नहीं ले सकते। अगर हम लोग बोलिंजर बैंड की बात करें तो बोलिंजर बैंड भी, भी हम लोग देख सकते हैं अच्छी खासी गिरावट देखी गई है पिछले एक महीने के दौरान और उसके बाद जो स्टॉक है अभी कंसोलिडेशन जोन में चल रहा है। अगर हम लोग इसके इंपॉर्टेंट मूविंग एवरेज की बात करें तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं इसका पहला जो मूविंग एवरेज है पंद्रह दिन का, तो वो आ रहा है पंद्रह रुपये छब्बीस पैसे पे। तो मे भी आने वाले कुछ जो है एक डेढ़ महीने के दरमियान ये जो स्टॉक है हमें ग्यारह रुपये से लेके एक पंद्रह सोलह की लेवल में भी दिखा सकता है। एक बार ये स्टॉक में भी इसको जो है तोड़ देगा आने वाले डेढ़ दो महीने में। अगर हम लोग इसका दूसरा इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस देखें या फिर मूविंग एवरेज की बात करें तो वो पच्चीस दिन का है जो आ रहा है उन्नीस रुपये पे। तीसरा इसका मूविंग एवरेज है पचास का जो आ रहा है तेईस पे। अगर हम लोग इसके चौथे इंपॉर्टेंट मूविंग एवरेज की बात करें जो है इसका 50 डेज का मूविंग एवरेज तो वो आ रहा है छब्बीस रुपये फिफ्टी सिक्स पैसे पे। और हम लोग इसके लॉन्ग टर्म की मूविंग एवरेज की बात करें 200 का मूविंग एवरेज तो वो एक ही बार इसने तोड़ा था, यहाँ पे हम लोग मार्च में दे सकते हैं। उसके बाद इसने जो है 200 के मूविंग लाइन को टच नहीं किया, अभी जो ये चल रहा है 37.54 पे चल रहा है। तो अभी देखने वाली बात है ये इसका फर्स्ट जो मूविंग एवरेज है पंद्रह दिन का जो आ रहा है पंद्रह रुपये छब्बीस पैसे पे, वो कब तोड़ता है। अगर हम लोग स्पेसिफिकली वीकली चार्ट की बात करें तो यहाँ पे हम लोग वीकली चार्ट में क्लियरली देख सकते हैं कंसोलिडेशन जोन में अभी स्टॉक जो है कामकाज कर रहा है। पिछले चार पांच ट्रेडिंग सेशन से ये जो स्टॉक है इसने जो लो लगाया था 28 ऑफ जो है लास्ट मंथ लो लगाया था अराउंड ये था ग्यारह रुपये दस पैसे का, तो उस लो से अभी ये स्टॉक जो है उसके नीचे आया नहीं और उस लेवल को भी टेस्ट किया नहीं। तो देखी जाए तो ये एक अच्छी और पॉजिटिव न्यूज़ हो सकती है। अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो आज स्टॉक जो है गैप अप खुला, इसका मेन रीजन था इसकी जो रेटिंग एजेंसी है वो बढ़ा दी, लेकिन अभी जो इसकी करंट रेटिंग की गई है सी ए ए वन, तो उसका अभी भी मीनिंग होता है। उसमें अगर हम लोग डिटेल में पढ़े तो वहाँ पे क्लियरली उन्होंने मेंशन किया कि अभी भी ये हाई रिस्क इन्वेस्टमेंट है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप फ्रेश निवेश इस पर्टिकुलर स्टॉक में देख लेने की सोच रहे हो तो डेफिनेटली मैं अभी जो है इन्वेस्ट करने की सलाह नहीं दूंगा, क्योंकि यहाँ पे अगर हम लोग स्पेसिफिकली देखें तो यहाँ पे एक तेज़ी आई थी, गिरावट हुई थी और यहाँ पे April first of week of April से यहाँ पे हम लोग एक कंसोलिडेशन जोन में चल रहा था स्टॉक और उसके बाद फिर भी इसने जो है यहाँ पे तोड़ दिया और अभी 12 के लेवल पे चल रहा है। मतलब जहाँ पे कंसोलिडेशन हुआ वहाँ से इसने जो है 50% गिरावट दिखाई। तो हम लोग ये भी कह सकते हैं कि करंट लेवल से ये स्टॉक जो है हमें आने वाले कुछ सेशन में या फिर कुछ महीनों में दस रुपए के लेवल के नीचे भी जाने को मिल सकता है, देख सकते हैं। तो डेफिनेटली अगर आपकी फ्रेश एंट्री लेने की होगी तो डेफिनेटली मैं यहाँ पे जो है फ्रेश एंट्री की सलाह नहीं दूंगा। That's the first point. Second point, अगर आपने इस स्टॉक में ऑलरेडी निवेश किया है, मैं फिर से रिपीट करता हूँ, अगर आपने इस स्टॉक में फिर से ऑलरेडी निवेश किया है तो डेफिनेटली आप इस स्टॉक को होल्ड कीजिए, क्योंकि यहाँ पे जिस तरह से पॉजिटिव न्यूज़ आ रही है, एनपीएस यहाँ पे सुधर रहा है, तो डेफिनेटली आने वाले दिनों में ये जो है हमें अच्छे टेरिटरी में जाते हुए देख सकता है, स्टॉक अच्छा आगे बढ़ सकता है अगर ये एनपीए के जो रिलेटेड जो भी यहाँ पे डिसीजन ले लिए जा रहे हैं तो उससे रिलेटेड। एज वेल एज यहाँ पे देखें तो पहले इसका इंपॉर्टेंट जोन आ रहा है पंद्रह रुपये छब्बीस पैसे, तो डेफिनेटली उसके आगे ही वो तोड़ के कैसे उसके ऊपर टिकता है वही देखने वाली बात होगी। तो डेफिनेटली ये थी मेरी पर्सनल जो था एनालिसिस था। इस स्टॉक में निवेश करने से पहले आप आपका खुद का एनालिसिस जरूर कीजिए और उसके बाद ही स्टॉक में जो है एंटर कीजिए, क्योंकि स्टॉक जो है बहुत ज़्यादा वोलाटाइल है। तो ये था इस पर्टिकुलर जो है यस बैंक का रिव्यू। डेफिनेटली आपको अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर दीजिए, as well as the investment Guruji channel को सब्सक्राइब करना ना भूले। ऑल्सो इस वीडियो को जो है जरूर आपके फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिए। तो दोस्तों that's all for this video, thanks for watching this video. मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.